What's up guys, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another game play video. तो आज हम लोग दोबारा से वर्ल्ड्स मोस्ट सेटिस्फाइंग गेम खेलने जा रहे हैं जिसका नाम है पावर वॉश सिमुलेटर। वेल तो आज हम लोग क्लीन करने वाले हैं एक विंटेज कार को जो कि पुराने होने के साथ साथ बहुत ज्यादा गंदी भी है। ऐसा लग रहा है इसे देख के कि जैसे दस पंद्रह साल से इसे किसी कीचड़ में डुबो के खड़ा कर रखा हो। और गंदगी देखो भाई, इसके चारों तरफ भर के है। यहाँ पर कैट के फुटप्रिंट्स वगैरह अच्छे से दिख रहे हैं, उतना एरिया साफ हो गया है और कोई लिख कर गया हुआ है यहाँ पर वॉश में। इसको मिटाओ भैंस की, अभी धुलाई शुरू कर रहे हैं। खैर ठीक है गाइस, अभी बातें बहुत होगी, फटाफट से इस कार को प्रॉपर वॉश करना स्टार्ट करते हैं क्योंकि इसके बाद मुझे एक बहुत बड़ा प्ले ग्राउंड भी क्लीन करने के लिए जाना है। तो मेरे पास आप देख पा रहे हो जो वॉशर है ना, ये कुछ इस टाइप का है। इसमें कुछ इस टाइप का एक और नोजल है जिससे हम लोग कुछ बारीक पार्ट को ऐसे गोल गोल घुमा के भी आ, सफाई कर सकते हैं। ये एक प्रॉपर एरिया क्लीन करने वाला है, इसमें एक लिक्विड लगता है कुछ शैम्पू टाइप। ये थोड़ा सा ऐसे में स्प्रेड होकर कुछ ये वाला है एक और एक ये वाला है और यही अपना सिंपल पुराने वाला। चार पांच टाइप के अलग अलग नोजल है, स्प्रेड होके भी काम करते हैं। बट हाँ, जब पानी स्प्रेड होगा तो फिर क्लीनिंग ढंग से नहीं होती है। बाकी यार सब्सक्राइब कर देना, मैं थोड़ा सा लिख दे रहा हूँ एकदम मस्त सब्सक्राइब के लिए पहले से ही, ठीक है। सब इत, इतना लिख दिया, बटन दबा दो। छोड़ो छोड़ो, अभी ज्यादा हो गया, फटाफट से ना यहाँ पर क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं। और एक सेकेंड, मेरे पास इतनी ज्यादा बढ़िया बढ़िया मशीन्स हैं इसको वॉश करने के लिए, मैं सिंपल वाले क्यों यूज कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पर ना अभी एक सोप नोजल लगा दिया है और अब देखना भाई कितनी ज्यादा बढ़िया तरीके से यहाँ पर क्लीनिंग होने वाली है इस गाड़ी की। वेट, मैं चेक करता हूँ। ये भले ही देखो थोड़ा बहुत स्प्रेड होके काम तो कर रही है बट क्लीनिंग प्रॉपर नहीं हो रही है गाड़ी की। मतलब थोड़ी बहुत क्लीनिंग हो भी रही है और कह सकते हैं नहीं भी हो रही, क्योंकि जिस एरिया में क्लीनिंग हो जाती है ना, जैसे कि मान लो मैंने इधर क्लीनिंग कर दी, ये एरिया पे अभी भी थोड़ा बहुत डस्ट है, और अच्छे से क्लीन करते हैं इसे एक बारी। आ, तो फाइनल कुछ ऐसा होने वाला है। वहां पर ये जो ऑरेंज कलर का आप देख पा रहे हो ग्लो, ये चले जाएगा जहां पर अच्छे से क्लीनिंग हो जाएगी। एक काम करते हैं, आधी गाड़ी को क्लीन करते हैं, आधी को नॉर्मल छोड़ेंगे और देखते हैं कितना अंतर आ रहा है गाड़ी क्लीन होने के बाद। यहाँ पर नीचे कुछ तो आ, आ, ये रस्ट है यार, ये कैसे क्लीन होगा? वेट, मैं ये मार के देखूँ क्या? नहीं, वेट यार ये पुरानी कार है। हो गया हो गया, नाइस नाइस। ये देखो इससे हो रहा है, हम लोग प्रेशर देके करेंगे ना तो शायद अपना काम हो जाएगा। नाइस, यहाँ पर लाइट्स वगैरह सारी एकदम मस्त क्लीन हो जाएगा। पानी अंदर डाल डाल के सफाई करेंगे। ओह वेट, गाड़ी में चमक आती हुई फ्रंट साइड अलग ही दिख रही है। ये जो छोटे मोटे पार्ट है ना, इन सब के लिए अपना इस तरीके से क्लीनिंग करनी चाहिए। बाकी जो थोड़ा स्प्रेड वाला एरिया है वहां पे मैं ये ग्रीन वाला नोजल यूज करूंगा, वो ये थोड़ा सा स्प्रेड होके भी काम करता है और अच्छा खासा प्रेशर भी रहता है। गाड़ी का टायर चमका के देखता हूँ कि आखिरकार चमकने के बाद टायर में कैसी लुक आने वाली है। ये देखो बीच का ये वाला जो पार्ट है ना, इसमें बहुत सारा रस्ट है। मैं इसमें येलो वाला मारता हूँ। येलो में क्या है ना कि प्रेशर भी अच्छा। ओ वेट, येलो से नहीं हो रहा, ये प्रॉपर प्रेशर जाएगा इसमें, वो भी विदाउट नोजल करते हैं, घूम घूम के चलेगा ना, अच्छे से सफाई हो गई। ओके टायर चमकते हुए मस्त, अंदर का जो रिम है वो कंप्लीट हो गया है, अब बस जो टायर है वो रह रहा है, उसको भी कंप्लीट कर दिया समझ लो ऑलमोस्ट मैंने। शायद बैक साइड नहीं, बैक साइड भी कोई गंदगी नहीं है, टायर हो गया मान लो। वैसे गाइस एक चीज मैंने नोटिस नहीं करी, अगर यहाँ पर मैं जो लिक्विड है उसको मेटल वाला कर दूंगा ना, क्योंकि गाड़ी मेटल की है और मैं लिक्विड डाल रहा हूँ उसमें वुड वाला, तो शायद अब मेटल बहुत अच्छे से क्लीन होने वाला है। ये देखो भाई, हाँ तुरंत ही क्लीन हो रहा है, नाइस। ये चीज मुझे पहले मैंने ध्यान नहीं दी। बाकी ये जो ऊपर है ना ये क्लोथ है, शायद ये नहीं होगा, सिर्फ मेटल फास्ट फास्ट क्लीन होने वाला है अगर मैंने मेटल का लिक्विड डाला है तो। ओ भाई पूरी गाड़ी बहुत जल्दी क्लीन हो गई अब तो, मतलब टच करते चीज क्लीन होते जा रही है सीधा। वैसे अगर देखा जाए अभी मैंने गाड़ी काफी अच्छी खासी क्लीन कर दी है, बट पता है प्रॉब्लम क्या आ रही है, जो कॉर्नर वाले पार्ट्स हैं ना, इससे हैंडल वाला एरिया जहां पर पानी सही से नहीं जा रहा, वहां पर मुझे ये वाला नोजल लगा के मारना है ताकि एक एक कोना कोना क्लीन हो जाए इस गाड़ी का। ये देखो ये सारे कॉर्नर्स रह रहे हैं अभी, इसको फटाफट क्लीन करते हैं। आगे वाली साइड पे भी काफी कुछ रह गया है, यहाँ पर भी अच्छे से एक बारी पानी मारना होगा। अब एक काम करते हैं, गाड़ी में ना आधी लाइन डालते हैं, क्योंकि हम लोग उस साइड का एरिया क्लीन नहीं करने वाले, वो एक ही बार में बाद में होगा, ठीक है ना। अब लगाते हैं येलो नोजल और फटाफट से जो लाइन डाली है ना उसके लेफ्ट साइड का एरिया क्लीन करते हैं ऊपर से चल के। ये सीधा आया भाई, कितनी ज्यादा गंदगी थी ऊपर, और देखो क्या मस्त चमक रही है गाड़ी। ये भले यार बहुत पुरानी कार हो लेकिन है बहुत अच्छी कंडीशन में। विंडो के जितने भी कॉर्नर वाले पार्ट है ना वो सारे के सारे यार क्लीन करना काफी ज्यादा हार्ड हो रहा है। बाकी विंडो क्लीनर के लिए ना मैं सोच रहा हूँ क्यों ना यहाँ पर एक आ, कुछ ग्लास वाला है क्या, ओ ये रहा ग्लास क्लीनर, मुझे ये लगाना चाहिए था। अब देखो जैसे गंदगी है ना, मैं नॉर्मली कर रहा हूँ बहुत स्लो हो रही है, मतलब पानी डालने के बाद भी सारी गंदगी रह जा रही है, बट शायद अब तुरंत होएगी। ओ ये देखो यार, मुझे ये करना चाहिए था, बहुत टाइम बच जाता मेरा। अब सारे के सारे ग्लास फटाफट क्लीन हो भी गए। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो गाड़ी आधी क्लीन हो चुकी है। इधर से देखोगे ना तो ऐसा लगेगा एकदम नई कार आकर खड़ी हुई है, <laughs> बट इसके अपोजिट साइड से मैं आपको चल के दिखाता हूँ। ये देखो गाड़ी वैसी की वैसी है, बस मैंने यहाँ पर सब लिखा था। बट अभी मैं कार को बहुत तेज क्लीन करने वाला हूँ क्योंकि मैं सब कुछ समझ चुका हूँ मुझे क्या क्या करना है। सबसे पहले देखो यहाँ पर हमने जो लिक्विड लगाया है, ये वाला लिक्विड है ग्लास क्लीन करने के लिए। तो तुरंत ही यहाँ पर सारे के सारे ग्लास जो है ना पहले वो क्लीन करता हूँ ताकि एक काम निपटे। ये वाला ग्लास हो गया, बैक साइड वाला ग्लास है ये भी हो गया, एक आध मिरर है ये भी ग्लास में काउंट हो गया फटाफट से। नहीं मिरर नहीं हो रहे, मिरर को नॉर्मली करते हैं। अब बचा है गाड़ी में मेटल, तो फटाफट से ना मुझे यहाँ पर मेटल वाला ये लगाना पड़ेगा यहाँ पर शैम्पू। और अब देखो सारा का सारा मेटल कुछ ही सेकंड्स में क्लीन होता चले जाएगा। बाय the way shampoo का लिक्विड खत्म हो गया, उसे रिफिल करते हैं और अब क्लीन करना स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये देखो सारे के सारे पार्ट्स क्या मस्त क्लीन होते जा रहे हैं यार, ये <laughs> पूरी गाड़ी चमक गई है इस तरफ से भी। वैसे गाइस इस तरीके से क्लीन करने में ना जो कॉर्नर पार्ट्स हैं वो सारे के सारे ना रह जाते हैं, मतलब पानी स्प्रेड होकर तो जा रहा है हर जगह बट अच्छे प्रेशर के साथ नहीं जा रहा।
तो उससे प्रॉब्लम ये हो रही है कि गंदगी क्लीन नहीं हो रही है एट the end. बाकी गाड़ी देखो चमक चुकी है। तो मैं काम करूंगा, पूरी गाड़ी क्लीन कर दूंगा, उसके बाद कॉर्नर्स को एंड में आराम से करेंगे। चलो भाई चलो चलो चलो, अच्छे से सफाई हो गई है। अब मेरे को ना एक, अरे तेरी भग भैंस की टंग पता नहीं कहाँ से आ रहा है। हाँ मेरे को ये चेंज करना था। एक है multipurpose cleaner, wood, stone, metal, plastic, glass. मेरे को मल्टीपर्पज़ वाला चाहिए होगा क्योंकि जो रबड़ है उसका ऑप्शन है नहीं, और जो टायर है सारे रबर हैं, तो मेरे को ये क्लीन करने के लिए मल्टीपर्पज़ वाला ही नोजल मतलब शैम्पू लगाना पड़ेगा। ओ, ओ, ओ गाड़ी की रूफ तो मैंने देखी ही नहीं, फटाफट से इसे क्लीन करते हैं। और भाई क्या मस्त क्लीन हो रही है, पता भी नहीं चल रहा। नहीं नहीं पता चल रहा है क्लीन होते हुए, बट टाइम का नहीं पता चल रहा कितनी जल्दी क्लीन हो जा रही है। रिफिल लिक्विड बहुत तेज खत्म हो रहा है अभी यार सारा। यार ये वाली जो रोड है ना ये सच्ची में बहुत तंग करती है। ये एक ऐसी चीज है जिसके लिए मुझे ये यूज करना ही पड़ता है, वरना बहुत टाइम लग जाएगा सही में। मतलब जितने कॉर्नर्स है ना वो इसके बिना समझ लो कंप्लीट होते ही नहीं है, सब में इसका यूज है ही। जैसे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, मान लो ये एरिया क्लीन हो गया बट यहाँ पर इसकी जरूरत पड़ जाएगी, अब कंप्लीट हुआ। राइट साइड तो यार पूरी की पूरी ओके है, बट यहाँ पर सारे की सारी जो चीजें है ना कॉर्नर पार्ट ये सारे रह रहे हैं। इधर तो एक बारी ना मेटल क्लीनर ही लगने वाला है क्योंकि बहुत सारा एरिया रह रहा है, मैंने देखा ही नहीं था। ऊपर चढ़ चढ़ के साफ करूंगा, एक मिनट रुकना जरा। हाँ यहाँ पर जाएगा बहुत सारा। ओके रिफिल करा इसको। इसके अंदर भी कितनी गंदगी यार, ये तो दिखी ही नहीं थी उस टाइम। देखो अभी तक हम लोग खड़े होके और बैठ के काम कर रहे थे, बट अब बचा है काम सारा लेट के करने वाला। ये देखो लेट रहा हो ना तो यहाँ पर हर जगह कुछ ना कुछ गंदगी छोटी मोटी नजर आ रही है, जो जिसकी वजह से कुछ कुछ पार्ट इनकम्प्लीट है। वैसे गाइस अट्ठानवे परसेंट क्लीनिंग हो चुकी है, कुछ कुछ एरिया ही रह गए थे, जैसे कि ये वाला मिरर रह रहा था, ये मैंने कर दिया है। अभी भी अट्ठानवे परसेंट ही है। कहाँ रह गई गंदगी? हेलो लेट के देखो क्या नहीं। ओ टायर भाई एक मिनट, मल्टीपर्पज वाला लगाया और अब पड़ेगी भाई बारिश। ओके आगे वाला टायर भी रह रहा है, फटाफट से इसको भी मैं क्लीन करता हूँ अच्छे से। भाई सब काम करते करते निन्यानवे परसेंट हो चुका है, लेकिन कुछ कुछ एरिया इतने जिद्दी है ना, देखो ये अभी भी रह रहे हैं। कोई नहीं, यहाँ पर हल्का सा एक काम करना है, ये हो जाएगा कंप्लीट। डन। अभी कुछ रह रहा है क्या? अभी भी निन्यानवे परसेंट है, कहीं तो गंदगी है। ओ वेट वेट वेट, ये देखो ये छोटे मोटे पार्ट पे रह गई है सारी। यहाँ पर कर देता हूँ इसको क्लीन। हो गया क्या? अरे ओ फाइनली हुआ। यहाँ पर ऊपर वाली जो रोड है रबड़, ये रह गए, इसको भी कर देता हूँ पूरा डन। अभी कुछ <laughs> दिख ही नहीं रहा बट रह रहा है। ओ बोनेट रह रहा है भाई भाई भाई, कोने कोने से रह रहा है ये सारा। लेफ्ट से भी रह रहा होगा फिर तो। यस ओ फाइनली ये भी हुआ। टायर रह गए वाला कहीं से तो दिखा रहा है, रुको तो यहाँ से रह रहा था, ये भी हो गया। भाई यार ये सही बदतमीजी है, पूरी गाड़ी वॉश कर दी लेकिन समझ नहीं आ रहा है कौन सा पार्ट रह गया, और मैं खाली पीली लगा हुआ हूँ उसको वॉश करने में, पता नहीं दिख। ओ ये रहा ये रहा ये रहा ये रह रहा है, यहाँ पर कुछ दिखा मेरे को, ये देखो यहाँ पर हो रहा है ना दाग थोड़ा। वेट इस पे ये मारते हैं वाले नोजल से, हुआ। ये भी रह रहा होगा फिर तो। ओके छोटे मोटे बारीक बारीक पार्ट रह गए हैं। डोर हैंडल, हॉर्न और विंग मिरर। ओके विंग मिरर शायद से यही वाला होगा यार, मेरे को देखने में तो यही लग रहा है, बट पता नहीं। ओ ओ ओ तो अभी मेरे को दिखा रहा है क्या क्या रह रहा है। डोर हैंडल रह रहा है, कौन सा डोर हैंडल? मैंने चार यहाँ पर हैंडल्स हैं, चारों के चारों तो कर दिए, बट फिर भी एक बार, ओ ये रह रहा था, वेट ये हो गया। हॉर्न रह रहा है, हॉर्न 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 कहाँ पर है भाई? इसके अंदर गंदगी रह गई क्या? पूरा चमक रहा है भाई। मार देता हूँ एक बारी पानी। वैसे हॉर्न ये नहीं होगा इसका, ये हॉर्न है भाई। ओके हॉर्न भी हो गया। अब रह रहा है विंग मिरर। विंग मिरर ये वाला है क्या? ऊपर वाला ये तो क्लीन था, नीचे वाला तो नहीं है विंग मिरर? यही हो सकता है क्लीन ना हो, देखने में तो लग रहा है क्लीन। ट्राई कर लेता हूँ, क्या पता ये, ये वाला रह रहा था यार, अब हो जाएगा। बस इधर से और मारना है पानी। आ, हो गया भाई, फाइनली हमने इस पूरी की पूरी गाड़ी को चमका दिया है। क्या थी, कैसे से कैसा इसको बना दिया गया है, आप लोग खुद देख सकते हो। बहुत ज्यादा सही लग रही है भाई। अभी मैं और सफाई नहीं करने वाला और ना ही मैं कर सकता हूं अभी। बाकी यार आपको अगर आज की वाली वीडियो पसंद आई हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर।